Yuwam की वोकैब की इस class में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम लोग एक शब्द लेने जा रहे हैं, वह शब्द poor. जैसा कि हमारे क्लोज class का एक प्रोसेस है कि हम एक बहुत आसान शब्द लेते हैं, ऐसा शब्द जो आप सभी लोग उसको अच्छे से जानते हैं। उस शब्द के एडवांस्ड लेवल वर्ड्स कौन से हो सकते हैं जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, वे शब्द हम लोग यहाँ ले रहे हैं। आज का हमारा शब्द है poor. मैं बता दूं कि poor को हम जनरली गरीब से संबंधित ही ज्यादातर विद्यार्थी यही बेसिक मीनिंग इसका जानते हैं कि जिस व्यक्ति के पास पैसा नहीं है वह व्यक्ति गरीब है। पर यदि किसी भी वस्तु में, किसी भी चीज में अगर क्वालिटी अच्छी नहीं है तो वो भी poor कहलाता है। और प्रतियोगी दृष्टि, प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अगर कभी कह दिया गया poor health, poor presentation, poor attendance of the students, तो फिर वहां कहीं पर भी गरीब से संबंधित मीनिंग नहीं है। क्लियर? इसके अलावा poor का मतलब बेचारा भी होता है, जैसे कहते हैं the poor fellow, बेचारा कुछ नहीं कर पाया, the poor fellow couldn't do anything. तो आपको poor की भी कंप्लीट मास्टरी होना चाहिए। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि poor के सिनोनिम मैं आपको यहां बता रहा हूं, नो डाउट कि poor के सिनोनिम में आप यूज कर सकते हैं destitute, penurious, indigent, impecunious, impoverished और penniless. पर ये सब पैसे से संबंधित हैं। जब पैसा नहीं है तो आप ये poor के सिनोनिम यूज कर सकते हैं। पर अगर कहीं पर आ गया आप poor हेल्थ, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर penniless हेल्थ नहीं कह सकते हो आप लोग, और ना ही आप यहां पर destitute हेल्थ कह सकते हो। अगर कहीं पर आ गया poor डाइट, अगर यहां पर आ गया poor attendance of the students, poor attendance, तो यहां पर कहीं पर भी अटेंडेंस, तो यहां कहीं पर भी penniless अटेंडेंस या indigent अटेंडेंस या destitute अटेंडेंस नहीं कह सकते हो। तो यहां जो मैं सिनोनिम बताने जा रहा हूं वो केवल आपको गरीब यानी पैसा नहीं है उस सेंस में है, बाकी सब जगह पर इन poor के अलग-अलग सिनोनिम होंगे उस सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से या poor के साथ जो नाउन लगते हैं उसके हिसाब से। ये जो अपनी एक बुक है एडजेक्टिव फॉर, एडजेक्टिव की अपनी yuwam की एक बुक है, uh, उसके अंदर डिटेल में poor के साथ जितने भी एडजेक्टिव लगे हुए हैं वो सब आपको मिलेंगे। तो आइए poor के क्या-क्या सिनोनिम है वो मैंने आपको बताया। आप पहले poor के मैं मीनिंग बता दूं। पहला मीनिंग है इसका गरीब, कंगाल, निर्धन, हैविंग नो मनी और लिटिल मनी। दूसरा मीनिंग है बेचारा, अभागा, अनफॉर्चुनेट, इल-फेटेड। और तीसरा मीनिंग है खराब, बुरा, मींस ऑफ बैड क्वालिटी और नॉट गुड। इसके सिनोनिम के रूप में बहुत बार poor को दिया गया है, जैसे कि poor country, poor family, poor man, poor nation, poor people, poor state. ये सबके सब बेसिकली यहाँ गरीब से संबंधित दिया गया है, पर क्वालिटी में कम होना, अच्छा नहीं होना, उसके लिए अलग सिनोनिम है। poor एक एडजेक्टिव है, इसके नाउन के रूप में हम लोग यूज करेंगे पॉवर्टी, और पॉवर्टी एक नाउन है। तो ये तो हुआ poor के कितने मीनिंग होते हैं। अब हम लोग इसके जो सिमिलर वर्ड है वो सिर्फ फर्स्ट जो मीनिंग है उसी के सेंस में देख रहे हैं। इन नीचे के सेंस में हम लोग poor को अभी नहीं देख रहे हैं। फर्स्ट सेंस में इसके क्या-क्या सिनोनिम होते हैं वो सिनोनिम मैं अब आपको यहां बताने जा रहा हूं। पहला एक बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है destitute. प्रतियोगी परीक्षाओं में अनेकों बार पूछा जा चुका है। अगर आप SSC का कोई भी पेपर उठा के देखें तो हर तीसरे चौथे पेपर में destitute शब्द पूछा है। सीडीएस, एनडीए, पीओ और चाहे कोई अदर इसी लेवल के एग्जामिनेशन लेंगे तो ये शब्द आपको मिलेगा। मीनिंग इसका है having no money, no food, no home, means extremely poor, यानी जिसके पास अपना कोई पैसा नहीं है, कोई खाने के लिए नहीं है, मकान नहीं है, तो इसका मतलब है वह व्यक्ति बहुत ज्यादा गरीब है। तो हम लोग poor का यूज करते हैं। आइए कुछ सेंटेंस देखते हैं इसके ऊपर। Several destitute families are living in appalling conditions on the streets. कि बहुत से निर्धन परिवार बहुत ही बुरी कंडीशंस में सड़कों पर रह रहे हैं, यानी स्ट्रीट्स पर रह रहे हैं, अपॉलिंग कंडीशंस यानी बहुत ही मिजरेबल, दयनीय परिस्थितियों में रह रहे हैं। तो अपॉलिंग भी एक अच्छा शब्द है और ये भी यहां पर एडजेक्टिव के रूप में यूज हुआ है। एक सेंटेंस और देखिए, the worst successive droughts for 5 years have left thousands of villagers completely destitute. ध्यान दीजिए, यहां पर ड्रॉट्स का मतलब है सूखा, कि जो लगातार 5 साल तक, इस साल के बाद अगले साल सक्सेसिव रूप से जो सूखा पड़ा, उस सूखे ने हजारों गांव वालों को कंप्लीटली गरीब कर दिया, यानी कंगाल कर दिया, destitute कर दिया। और आप सब लोग जानते हैं कि अगर गांव का मुख्य जो आजीविका है वह है खेतीबाड़ी है, पर अगर सूखा पड़ गया तो निश्चित रूप से खेतीबाड़ी नहीं होगी, तो गरीब आदमी और गरीब हो जाएगा, कंगाल हो जाएगा। अगला इसका एक बहुत महत्वपूर्ण यूज है, जोगी इसका एक अलंकारिक यूज है।
कहते हैं ना फिगरेटिव यूज है, और यह है डिस्पोटिक रूलर। डिस्पोटिक का मतलब निरंकुश शासक, जिसके मन में बिल्कुल भी दया भाव नहीं है। So despotic ruler is completely destitute of mercy and compassion, कि जो निरंकुश शासक है उसमें पूर्ण रूप से कमी है, यानी लेकिंग किस चीज की, कंपेशन, करुणा भाव और दया भाव का पूरी तरीके से कमी है। यानी उसके पास क्या चीज नहीं है, दया भाव नहीं है, या उसके पास कहना चाहिए करुणा नहीं है, तो वो उसमें गरीब हो गया। तो यहाँ destitute, देखिए अब मैं बताना ये चाह रहा हूं, प्रतियोगी परीक्षाओं में अगर मान लीजिए यहाँ destitute का इसमें अगर सिनोनिम देखें तो इसका सिनोनिम मैंने लिखा लेकिंग, की कमी होना। इसलिए जब भी Bank PO में जो अनसीन पैसेज में से वर्ड्स का सिनोनिम या एंटोनिम पूछा जाता है तो आप उस शब्द का उस सेंटेंस में क्या मीनिंग निकल रहा है ये समझना बहुत आवश्यक है कि नो डाउट destitute poor का सिनोनिम है और destitute का सिनोनिम poor माना जाता है, पर इस सेंटेंस में आप कतई poor नहीं कह सकते हो। यहां पर इसका मीनिंग है लेकिन कमी। किस चीज की कमी है? यहां पैसे की कमी थी, यहां करुणा और दया भाव की कमी है। क्लियर? ये destitute एडजेक्टिव है, यहां लिखा हुआ है। Destitute का नाउन होता है डेस्टिट्यूशन, और इसकी स्पेलिंग देखिए D E S T I T U T I O N, destitution, और ये नाउन है, मीनिंग एक्सट्रीम पॉवर्टी, दरिद्रता, निर्धनता, कंगाली जिसे कहना चाहिए, जो यहां पे लिखा हुआ कंगाली। सेंटेंस देखिए, there is widespread destitution and homelessness in many African countries, कि बहुत से अफ्रीकन कंट्रीज में वहां पर बेघर हैं लोग और पूरी तरीके से गरीबी फैली हुई है, डेस्टिट्यूशन फैला हुआ है। ठीक, तो एक destitute प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से गरीब के सेंस में बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, और ये गरीब से भी ज्यादा गरीब हो गया तो कंगाल माना जाता है। अगला सिमिलर वर्ड है penurious. Pronunciation penurious meaning of very poor, यानी सिनोनिम है destitute, यानी बहुत गरीब, निर्धन, दरिद्र। सेंटेंस दिया हुआ है penurious villagers can't afford to spend even a small amount of money on luxury goods, कि जो गरीब किसान हैं वो लग्जरी गुड्स पर इवन थोड़ा सा भी पैसा खर्च करने को सहन नहीं कर सकते हैं, यानी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, can't afford to spend. Clear? और ये आप लोग जोड़ लीजिए कि गांव में रहने वाले जो गरीब लोग हैं किसी भी प्रकार का लग्जरी आइटम्स पर एक पैसा भी खर्च नहीं कर सकते हैं। अब देखिए, जैसे poor का नाउन होता है पॉवर्टी, ऐसे ही आपने देखा था destitute का नाउन होता है डेस्टिट्यूशन। ठीक ऐसे ही इस penurious का नाउन है पेन्यूरी। क्लियर? यानी the state of being poor, यानी गरीब होने की अवस्था। ठीक, तो ये penurious भी poor का सिनोनिम है। अगला इंपॉर्टेंट सिमिलर वर्ड जो poor के लिए आप यूज कर सकते हैं वह शब्द है indigent. कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया है। इस indigent का नाउन है इंडिजेंस, यानी पॉवर्टी। मीनिंग है वेरी poor, लैकिंग मनी, यानी जिसके पास पैसे की बहुत कमी है, कंगाल है, निर्धन है, गरीब है, दरिद्र है, तो हम लोग यहां पर indigent का कर सकते हैं। और poor से कह रहे poor का मतलब तो गरीब, और बहुत ज्यादा अगर कोई गरीब व्यक्ति है तो फिर indigent का यूज किया गया। सेंटेंस है the government provides free medical treatment to और फॉर indigent पेशेंट्स, कि सरकार जो है गरीब पेशेंट्स को मेडिकल ट्रीटमेंट फ्री उपलब्ध करवाता है। यह गवर्नमेंट की पॉलिसी आप लोग भी जानते हैं। तो आप इन सेंटेंसेस को अपनी रियल लाइफ से जोड़िए, क्लियर? तो, तो आपको ये शब्द लंबे समय तक याद होंगे। कुछ टीचर्स स्टूडेंट्स को इंप्रेस करने के लिए बहुत ही उटपटांग तरीके का आइडिया बताते हैं शब्दों को याद रखने का। मैं उसे सजेस्ट नहीं करता हूं और वो बहुत लंबे समय तक काम नहीं आता है। जैसा कि एक सज्जन बता रहे थे कि मॉलिफाई का मतलब होता है गुस्सा या एंजाइटी को कम करना, लेकिन वो कह रहे थे किसी को भूख लगी हुई है तो मूली खा के भूख मॉलिफाई कर लो, तो मूली और मॉलिफाई को जोड़ लो। यह बहुत ही रिडिक्यूलस तरीका है शब्दों को याद करने का। एक सज्जन कह रहे थे कि रंबल को याद करने का तरीका, रंबल का मतलब वैसे तो होता है बादलों का गड़गड़ाना, और जो घुर्रा के बोलता है वो भी रंबल कहते हैं। तो वो याद करने का तरीका बताते हैं कि रम बल, रम बल, कि रम पीकर बल आ जाता तो आदमी घुर्राता है। ये शब्द चीप टाइप के हैं, इस तरीके का याद कराने का तरीका लंबे समय तक नहीं चलता। अच्छा तरीका है आप उस शब्द को सेंटेंसेस, और सेंटेंसेस में ऐसे हों जो आपको रियल लाइफ में काम आते हों। जैसे कि गवर्नमेंट निश्चित रूप से आपने देखा होगा बहुत सी स्कीम चला रखी हैं जहां गरीब मरीजों का फ्री में इलाज उपलब्ध होता है। तो आप इस indigent को ऐसे सेंटेंस से जोड़िए रियल लाइफ से, तो आप शब्दों को लंबे समय तक याद रख पाएंगे। क्लियर? आइए अगला सिनोनिम देखते हैं poor का, और यह शब्द है impecunious. Impecunious, having very little money, यानी बहुत कम पैसा होना, it mean निर्धन है, गरीब है।
सेंटेंस देखिए, He was so impecunious that he couldn't afford even a cup of tea. कि वह इतना गरीब था कि एक चाय का कप भी अफोर्ड नहीं कर सकता था, यानी खरीद कर नहीं पी सकता था, इतना गरीब था। अब कोई भी ऐसे व्यक्ति साहब इसको जोड़ लीजिए कि जो एक चाय का कप भी नहीं खरीद सकता है तो वह निश्चित रूप से impecunious होगा, यानी बहुत ही गरीब होगा। एक सेंटेंस और देखिए, He has become a big businessman from an impecunious student who used to live in one small room. कि एक बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन बन गया from a an impecunious student, एक गरीब विद्यार्थी से, who used to live in a small room, जो कि एक छोटे कमरे में रहता था। तो एक छोटे से कमरे में कौन रहता था? ये impecunious स्टूडेंट रहता था। पर आज क्या बन गया? ये एक बड़ा इंसान बन गया। तो आप कह सकते हैं हजारों एग्जाम्पल्स मिलेंगे। इवन मुकेश अंबानी के फादर धीरूभाई अंबानी भी बहुत गरीब थे, छोटे से मकान में रहते थे। तो आप उन्हीं से सेंटेंस को जोड़ सकते हैं कि Dhirubhai Ambani became a big businessman from a impecunious man who used to live in a very small house. तो इस तरीके से आप सेंटेंसेस को रियल लाइफ में जोड़िए, न कि मूली खा के भूख को मॉलिफाई करो या रम पीकर बल आ जाए। इस तरीके से हास्यास्पद रिडिकुलस तरीका सिर्फ बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए या उनको इंप्रेस करने के लिए काम आते हैं। सही तरीका यही है। ये साथ में जो yuwam की हाई लेवल वोकेबुलरी की बुक है, आप उसको पढ़िए, उसके अंदर ये सारे शब्द आपको सेंटेंसेस के अंदर यूज करके दिए गए हैं ताकि आप उनको अच्छे से पढ़ सकें। आइए अगला महत्वपूर्ण जो इसका सिमिलर वर्ड है यह impoverished, और दिस इज impoverished, क्लियर। और impoverished का मतलब है वेरी गरीब, हैविंग नो मनी, बहुत गरीब, कोई पैसा नहीं है, यानी बहुत निर्धन है, बहुत गरीब है। दूसरा है poor इन क्वालिटी। यहां पर जो poor का थर्ड मीनिंग मैंने बताया था कि अगर किसी गुणवत्ता में कोई चीज कमी है, यानी उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो भी आप इस impoverished का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक, सेंटेंस देखिए, government should launch some schemes to help impoverished farmers. सरकार को गरीब किसानों की सहायता करने के लिए कुछ स्कीम लॉन्च करना चाहिए। जैसे कि अभी आपने देखा होगा बहुत सी स्कीम्स आई हैं कि सरकार उन्हें गरीब किसानों के लोन माफ कर दिए। तो किसान कैसे हैं? Impoverished हैं।
ये मान लीजिए पॉवर्टी से भी थोड़ा सा इसको कहीं ना कहीं जोड़ सकते हैं। पोवर, जो पॉवर्टी, poor से बना था पॉवर्टी, तो यहाँ इम्पॉवरिश। और एक सेंटेंस और, he was born in impoverished family in the slums in Mumbai, कि उसका जन्म मुंबई की स्लम्स में गरीब परिवार में हुआ था। स्लम्स का मतलब झुग्गी झोंपड़ी, और निश्चित रूप से झुग्गी झोंपड़ी में कौन रहेंगे? जो लोग गरीब होगा। तो उसका जन्म कहाँ हुआ? मुंबई की झुग्गी झोंपड़ियों में एक गरीब परिवार में उसका जन्म हुआ। और एक और शब्द है penniless. पेनी का मतलब पैसा, कहते हैं ना I don't have any even a penny, कि मेरे पास तो एक पैसा भी नहीं है। और लेस लगा दिया तो एडजेक्टिव बन गया जिसके पास एक पैसा भी नहीं है। मीनिंग है having no money means very poor, कोई पैसा नहीं है, बहुत गरीब है, जैसा कि ए penniless स्टूडेंट। तो इस तरीके से ये सभी शब्द poor के सिनोनिम थे। अब मैं एक बार इसको दोबारा रिपीट कर दूं। poor को जब पैसे की कमी के कारण गरीबी व्यक्ति के लिए यूज करते हैं तो उसके सिनोनिम्स हैं destitute, penurious, indigent, impecunious, impoverished, penniless. लेकिन अगर कोई चीज क्वालिटी में या गुणवत्ता में खराब है तो फिर आप destitute, penurious, indigent, impecunious जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकते। ध्यान दीजिए, हम लोग अपने ऑफिशियल YouTube yuwam gurukul, gurukul पर ऐसे बहुत से वीडियोस हम डाल रहे हैं। अगर आपको वोकेबुलरी का ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे ऑफिशियल YouTube चैनल yuwamgurukul को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो एक, अ, बेल का जो सिंबल दिया गया है उसको आप दबा दीजिए। साथ में आप अगर ये आपके लिए उपयोगी है और लगता कि आपके फ्रेंड सर्कल में आपके दोस्तों के लिए भी ये वीडियो उपयोगी होगा तो आप ज़्यादातर लोगों में इसको शेयर कीजिए ताकि yuwam की इस ऑनलाइन, अ, वोकेबुलरी की क्लासेस में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा मिल सके। Thank you, thank you very much, have a nice day.